दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस छोटे से सेशन में। आज के इस video में हम कवर करने वाले हैं indian spices यानी कि मसालों के English में नाम। इस video में हम जानेंगे हमारे किचन में पाए जाने वाले अनेक तरह के मसालों को English में क्या कहा जाता है। हम डे टू डे लाइफ में बहुत तरह के spices यानी मसालों का यूज़ तो करते हैं, लेकिन हमें उनके English में क्या नाम है ये पता नहीं होता। तो कोई बात नहीं, आज के इस video में ये सारी चीज़ों को हम कवर करने वाले हैं। पर उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि मसालों को English में क्या कहा जाता है। मसालों को English में जो है वो या तो spices कहा जाता है या फिर कॉन्डिमेंट्स आप उन्हें कह सकते हैं। तो इस तरह से आप spices और कॉन्डिमेंट्स, ये दो वर्ड जो है वो मसालों को रेफ़र करने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसी के साथ हम video में आगे बढ़ेंगे और देखेंगे आज का हमारा सबसे पहला स्पाइस जो हमारा अक्सर किचन में यूज़ होता है वो है तेज पत्ता। तेज पत्ते को जो है हम वो English में बे लीफ कहेंगे। क्या कहेंगे? बे लीफ तेज पत्ते को कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं, देन हमारा है छोटी इलायची। छोटी इलायची को जो है वो English में ग्रीन कार्डमम कहते हैं। जो ग्रीन कलर की होती है उसे हम छोटी इलायची यानी कि ग्रीन कार्डमम कहेंगे। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट है हमारी बड़ी इलायची। बड़ी इलायची को हम कहेंगे ब्लैक कार्डमम। जो ब्लैक कलर की होती है और थोड़ी बड़ी होती है उसे हम जो है वो ब्लैक कार्डमम कहेंगे। आगे बढ़ेंगे, देन है हमारा जीरा। जीरा को हम कहेंगे cumin seeds, cumin seeds. Then next है हमारा राई। राई को हम कहेंगे मस्टर्ड सीड्स। मस्टर्ड सीड्स जो है वो राई को कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे इसी के साथ, देन है हमारा हींग। हींग को हम कहेंगे एसोफोटिडा। एसोफोटिडा जो है वो हींग को कहा जाता है। देन आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट है लौंग। लौंग को हम कहेंगे क्लोव। क्या कहेंगे? क्लोव। देन नेक्स्ट है मेथी के बीज। मेथी के बीज को हम कहेंगे फेन्यूग्रिक सीड्स। मेथी को फेन्यूग्रिक कहा जाता है और मेथी के बीज को जो है वो फेन्यूग्रिक सीड्स कहा जाता है। देन आगे बढ़ेंगे, हमारा नेक्स्ट है दालचीनी। दालचीनी को हम कहेंगे सिनेमन। सिनेमन क्या कहेंगे? सिनेमन कहेंगे हम दालचीनी को। देन आगे है तुलसी के बीज। तुलसी के बीज को हम कहेंगे बेसिल सीड्स। तुलसी को जो है वो बेसिल कहा जाता है। तुलसी के पत्तों को बेसिल लीव्स कहा जाता है। आगे बढ़ेंगे, देन नेक्स्ट है हमारा अजवाइन। अजवाइन को कहा जाता है कैरम सीड्स। क्या कहेंगे? कैरम सीड्स जो है वो अजवाइन को कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा जायफल। जायफल को हम कहेंगे नटमेग। नटमेग नटमेग जो है वो जायफल के लिए यूज़ किया जाता है। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा, हम जिसे काली मिर्च या फिर काली मिरी कहते हैं उसे हम जो है वो English में ब्लैक पेपर कहेंगे। क्या कहेंगे? Black pepper. देन नेक्स्ट है कड़ी पत्ते। कड़ी पत्ते जो है उसे हम कहेंगे करी लीव्स। क्या कहेंगे? Curry leaves. देन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा धनिया पाउडर। धनिया पाउडर को हम कहेंगे कोरिएंडर पाउडर। धनिया को हम कोरिएंडर कहते हैं, धनिया के पत्तों को हम कोरिएंडर लीव्स कहते हैं। इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा अदरक।
अदरक को हम English में कहेंगे जिंजर। ओके, जिंजर हम अदरक को कहेंगे। देन नेक्स्ट है हमारा सौंठ। सौंठ जो है वो अदरक का ही एक प्रकार होती है। जब अदरक सूख जाती है तब उसे सौंठ कहते हैं और सौंठ को English में ड्राई जिंजर कहते हैं। क्या कहते हैं? ड्राई जिंजर। इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा अमचूर। अमचूर को कहेंगे हम मैंगो पाउडर। अमचूर का जो पाउडर होता है उसे हम क्या कहेंगे? मैंगो पाउडर। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा सौंफ। सौंफ को हम कहेंगे फिनल सीड्स, फिनल सीड्स। आगे हमारा लहसुन। लहसुन को हम कहेंगे गार्लिक। क्या कहेंगे? गार्लिक। नेक्स्ट है हमारा कलौंजी। कलौंजी को हम कहेंगे नाइजेला सीड्स। क्या कहेंगे? नाइजेला सीड्स। आगे बढ़ेंगे। देन है हमारा खसखस। खसखस को हम कहेंगे पॉपी सीड्स। क्या कहेंगे? पॉपी सीड्स। देन नेक्स्ट हमारा सेंधा नमक। सेंधा नमक को हम कहेंगे रॉक सॉल्ट। जो रॉक फॉर्म में आता है, जो पत्थर वाले फॉर्म में आता है, उसे हम कहेंगे रॉक सॉल्ट यानी कि सेंधा नमक। नेक्स्ट है हमारा केसर। केसर को हम कहते हैं सैफरन। क्या कहेंगे? सैफरन। देन है खमीर। खमीर को हम कहेंगे यीस्ट, यीस्ट। देन नेक्स्ट है हमारा इमली। इमली को हम कहेंगे टैमरिंड, टैमरिंड। टैमरिंड जो है वो इमली के लिए यूज़ किया जाता है। देन नेक्स्ट है हमारा हल्दी। हल्दी को हम कहते हैं टर्मरिक। क्या कहेंगे? टर्मरिक हम हल्दी को कहेंगे। देन नेक्स्ट है पुदीना। पुदीना को हम कहेंगे मिंट, मिंट। ओके, मिंट जो है वो पुदीना को कहा जाता है। देन हमारा नेक्स्ट है फिटकरी। फिटकरी को हम एलम कहते हैं, एलम। ओके, इसी के साथ आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है हमारा अलसी के बीज। अलसी के जो बीज होते हैं या फिर अलसी जिसे हम कहते हैं उसे हम English में कहेंगे flax seed, flax seed. Then हमारा नेक्स्ट है आंवला। आंवला को हम कहेंगे गूसबेरी। ओके, गूसबेरी जो है वो आंवला को कहा जाता है। देन हमारा नेक्स्ट है सूखी लाल मिर्च। जो सूखी लाल मिर्च होती है उसे हम क्या कहेंगे? Cayenne pepper, cayenne pepper, cayenne pepper. Okay, और जो सूखी लाल मिर्च के अंदर से जो वाइट कलर के बीज निकलते हैं उसे हम कहेंगे चिली फ्लेक्स या फिर तो पेपरिका, चिली फ्लेक्स या फिर पेपरिका। नेक्स्ट है तिल। तिल को हम कहेंगे सेसमी, सेसमी। ओके, सेसमी जो है वो तिल को कहा जाता है। और लास्ट है हमारा चक्र फूल, जो spices में यूज़ होता है बहुत ज़्यादा, उसे हम कहेंगे star anise, star anise. So that's it for today's video. I hope ये video आपको पसंद आया होगा। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए जुड़े रहिए scholar English के साथ। So do like this video, subscribe the channel and share as much as you can. Till then keep learning. Thank you.